Hello everyone, welcome to our YouTube channel Professional Academy और मैं हूं आदित्य श्रीवास्तव। डियर फ्रेंड्स, आज का जो हम वीडियो लेके आए हैं, गवर्नमेंट कॉलेज की सीट्स आपको क्या 550 में मिल पाएगी या 500 प्लस में मिल पाएगी, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स की क्वेरी आती है जिनके स्कोर 500 प्लस होते हैं, उनको लगता है कि मुझे 510 या 520 नंबर पे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। ऐसे हमारे पास कई कॉल्स हर साल आते हैं कि मेरा स्कोर सर 510 नंबर है, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में हम इस टॉपिक को भी लेके आए हैं। सेकेंड टॉपिक हम जो कवर करेंगे इसमें प्राइवेट कॉलेज जो लो फीस के हैं उनके बारे में बात करेंगे। थर्ड नंबर पे हम ऐसे स्टूडेंट्स की बात करेंगे जिनका स्कोर बिल्कुल जस्ट पास मार्किंग है, उनको क्या कोई कॉलेज मिल पाएगा। तो फर्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, जैसे कि स्टूडेंट्स हमसे पूछते हैं कि क्या अगर हमारा 500 प्लस मार्क्स है तो क्या हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाएगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि लास्ट 3 और 4 सालों से मैं देख रहा हूँ जब से आपका नीट आया हुआ है कि 510, 520 में अगर जनरल कैटेगरी है तो कोई भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता है। आपका अगर गवर्नमेंट कॉलेज आपको चाहिए तो उसके लिए आपका 600 प्लस आपका स्कोर कंपलसरी है। कभी आपके 10-5 नंबर आगे पीछे होते रहते हैं कि आपके कभी आपने लास्ट काउंसलिंग कराया आपको 590 है, 595 है, तब भी आपको मिल जाए। अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी कैटेगरी से आप आते हैं तो 10 से 15 नंबर का फ़र्क आ सकता है। और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के आते हैं तो उसके लिए आप हमारे काउंसलर को कॉल कर लें, जो भी स्कोर अगर 500 प्लस होते हैं कि आपको कहाँ पे कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। अब हम सेकेंड ऑप्शन पे आते हैं, low budget private medical college in India. तो मैं आपको बताना चाहूँगा जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज इंडिया में है उनके जो लो बजट हैं, किसी स्टेट में आपकी फ़ीस कम है, 6.5 लाख का भी स्केल है, कहीं पे 7 लाख का स्केल है, पर बहुत से स्टूडेंट्स हमें कॉल करते हैं जिनके 500 प्लस होते हैं कि क्या मुझे साउथ में जो कॉलेज है यानी बेंगलुरु सिटी में जैसे रमैया, किम्स, क्या ये मुझे 25 लाख में 30 लाख में मिल पाएंगे ओवरऑल कोर्स। तो मैं आपको बताना चाहूँगा वैसी कहीं भी फीस नहीं है। कभी पहले होता था कि आपकी फ़ीस कम थी, 4 से 5 लाख रुपए थी पर ईयर पर, अब ऐसी कोई फीस नहीं है। अब अगर रमैया, किम्स इनकी भी फीस देखेंगे तो 8.5 लाख 9 लाख से ऊपर की फीस है, उसके बाद आपके हॉस्टल फूडिंग अलग के खर्च अलग हैं। तो 25 से 30 लाख साउथ में आपका कोई भी कॉलेज नहीं है। एक दो कॉलेज जो है सेंट जोन और ये सब कॉलेज जहाँ की फीस कम है तो उसके लिए हाई स्कोरिंग चाहिए। अब हम आते हैं ऐसे स्टूडेंट्स के बारे में जो जस्ट क्वालिफाई हैं, यानी अंडर 200 है, तो क्या उनको कहीं पे मेडिकल कॉलेज मिल पाएगा इंडिया में? तो मैं आपको बताना चाहूँगा उनके लिए उनको डीम्ड के ऑप्शंस होते हैं जहाँ की फ़ीस काफ़ी हाई होती है, वो कॉलेज मिल जाएंगे। प्लस और भी वो काउंसलिंग करा सकते हैं, किसी स्टेट में आपको हो सकता है आपको कुछ कम फीस के 14 से 15 लाख 16 लाख की फ़ीस में भी कॉलेज मिल जाए। पर ये लास्ट के ऑप्शंस है, इस पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये मिलने की संभावनाएं बहुत कम है। अंडर 200 में डीम्ड में जा सकते हैं। बाकी आप हमारे काउंसलर से पेड काउंसलिंग ले सकते हैं जिसमें हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। अगर आपको कॉलेज मिल रहा है तो कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे आपका कम बजट में मिलेगा, वो हम सब आपका डिस्कस करेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा MBBS ADMISSION IN INDIA की अगर कोई भी क्वेरी आपके पास होती है कॉलेज रिलेटेड, गवर्नमेंट कॉलेज को लेके कौन से स्कोर में क्या मिल पाएगा या लो बजट में कहाँ पे कॉलेज मिल पाएगा, तो आप हमारे काउंसलर को कॉल कर सकते हैं, आप हमारे ऑफिस विजिट कर सकते हैं, आप पेड काउंसलिंग ले सकते हैं जिसमें आपको काउंसलर आपकी हेल्प करेंगे, कैसे कब क्या आपको फॉर्म भरना है, कब आपकी काउंसलिंग कहाँ पे कराना है, वो सारी जानकारी आपको अपडेट करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.